नमस्कार स्टूडेंट्स, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के Section Formula पर बेस्ड ये क्वेश्चन CBSE 2012 में आया हुआ है। और जैसा हम लोगों ने Section Formula में पढ़ा है कि कोई भी दो पॉइंट्स को अगर एक कोई पॉइंट उसको किसी भी रेशियो में डिवाइड करता हो तो सबसे पहले हम लोग उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट फाइंड करते हैं। यहाँ पर इस क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि वो जो पॉइंट है जो कि उस लाइन को के इस टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है, उस पॉइंट होकर एक कोई और लाइन पास कर रहा है, तो ये जो रेशियो है इसको फाइंड करना है। इसका पहले मैं डायग्राम में एक्सप्लेन करता हूँ आपको। मान लेते हैं कि ये दो ये दो पॉइंट दिया हुआ है थ्री और माइनस फाइव, और ये बी पॉइंट है माइनस फोर और एट। इसी में कहीं पर एक पॉइंट P है, ये इस प्रकार से यहाँ पर पॉइंट P हम लोग ले लेते हैं, और ये P इस प्रकार से है कि ये A P by P B is equal to दिया हुआ है के इस टू वन। तो हम लोग कह सकते हैं ये ए पी को के, एम के जगह पे यहाँ पर के मान लेंगे और पी बी को वन मान लेंगे। यहीं पर ये क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ है। इसमें कहता है कि ये P lies on the line x plus y equal to zero. तो मान लेते हैं कि ये एक लाइन है, इसका इक्वेशन हमको दिया हुआ है x plus y is equal to zero. तो ये k का वैल्यू हमको फाइंड करना है। चलिए सॉल्यूशन में सबसे पहले तो कोऑर्डिनेट ऑफ ए और बी दिया हुआ है, तो हम लोग P का कोऑर्डिनेट मान लेते हैं x और y है। Let coordinates of P be x y using section formula. Section formula का यूज करके इसका कोऑर्डिनेट हम लोग x और y मान लिए हैं। तो x इक्वल टू हो जाएगा k into minus four, therefore x is equal to k into minus four plus one into three बाय हो गया k plus one is equal to minus four k और plus three by k plus one. ये हमको इस पॉइंट का एब्सिसा मिल जाता है। अब हम लोग ऑर्डिनेट निकालते हैं। Y is equal to k into eight यानी एट के हम लिख सकते हैं, eight k plus one into minus five यानी माइनस फाइव लिख सकते हैं, बाय हो गया k plus वन। हम इसको लिखेंगे eight k minus five by k plus one. अब ये जो दो पॉइंट है, ये कोऑर्डिनेट ऑफ पी हमको मिल गया, उसका एब्सिसा ये है और ऑर्डिनेट हमको ये मिल गया। ये जो पी है ये इस लाइन पर लाई कर रहा है। Since P lies on x plus y is equal to zero, therefore ये x का वैल्यू और y का वैल्यू इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। देयरफॉर x के जगह पे हम लिखते हैं minus four k plus three by k plus one और प्लस y के जगह पे लिखेंगे eight k minus five by k plus one is equal to zero. Equation satisfy करेगा ये दो value. That implies k plus one इसका एलसीएम ले लिए, आ जाता है यहाँ पर minus four k plus three, minus four k plus three, फिर plus eight k minus five, eight k minus five is equal to zero. Cross multiply करेंगे, minus four k plus eight k, four k बचेगा और minus five plus three minus two बचेगा। तो minus two is equal to, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे ये टर्म जीरो हो जाएगा, तो हम लोग इसको जीरो लिख लेंगे। That implies four k is equal to two, therefore k is equal to two by four is equal to one by two. यही हमको इसका वैल्यू फाइंड करना था। ए और बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, पी एक ऐसा पॉइंट है जिसका कि रेशियो दिया हुआ है। इस पी पॉइंट होकर एक लाइन पास कर रहा है, उस लाइन का इक्वेशन दिया हुआ है। हम लोग पी का कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे और वो जो कोऑर्डिनेट होगा उसका एब्सिसा एक्स के जगह पे रखेंगे, ऑर्डिनेट वाई के जगह पे रखेंगे, इक्वल टू जीरो करेंगे। जो के है उसका वैल्यू आना ही है। 2012 में ये क्वेश्चन CBSE बोर्ड एग्जामिनेशन में आया हुआ है। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा।
लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ठीक, आज इतना सा ही। जय हिंद, जय भारत।